मसीह परिवार के लिए जो नियम यहाँ पर ठहराए गए हैं, एक नयापन पाए हुए लोगों का परिवार, एक नया जीवन प्राप्त लोगों का जी परिवार कैसा दिखता, परिवार में उनका जीवन कैसा होता है, वो यहाँ पर सिखा रहे हैं। क्या कह रहे हैं? हे पत्नियों, जैसा प्रभु में उचित है, अपने अपने पति के अधीन रहो। परमेश्वर ने समाज के लिए, परिवार के लिए एक ढांचे को स्थापित किया है, एक स्ट्रक्चर को उसने बनाया है, जिसके अंतर्गत परमेश्वर ने पुरुष को परिवार का आ, लीडर, अगुआ करके स्थापित किया है। एक परिवार का जो अगुआ होगा, जो लीडर होगा, वो पुरुष होगा। ये परमेश्वर का ठहराया हुआ एक ढांचा है, परमेश्वर के द्वारा स्थापित एक स्ट्रक्चर है, और परमेश्वर चाहता है कि हम इस ढांचे के अनुसार, इस स्ट्रक्चर के अनुसार अपने जीवन को जिएं। तो बहनों को ये बात जब सुनने को आती है तो उनको शायद अच्छी नहीं लगती होगी, लेकिन प्रभु का वचन हमें ये बात सिखाता है और परमेश्वर के द्वारा ठहराया हुआ ये नियम है, ये हमें मानना है। ठीक है, मानना क्यों है? क्योंकि यह परमेश्वर की आज्ञा है। अपने पति के अधीन रहना परमेश्वर का ठहराया हुआ नियम है। परमेश्वर ने एक ढांचे को स्थापित किया जिसके अंतर्गत एक मसीही परिवार को अपना जीवन जीना जरूरी है। ये परमेश्वर के द्वारा बनाया हुआ एक ढांचा है। हालेलुया। अधीन होना ये कमजोरी को नहीं दर्शाता है। इसका मतलब ये नहीं कि पत्नियां अपने पति के अधीन होंगी, ये इस बात को नहीं दर्शाता कि पत्नियां जो हैं, महिलाएं जो हैं, वो किसी बात में कमजोर हैं। नहीं, ये कमजोरी को नहीं दिखाता। हालेलुया। ये हम अधीन, पत्नियां जब अधीन होती वो परमेश्वर की आज्ञा का पालन करती हैं। उनको अधीन होना इसलिए नहीं है कि वो कमजोर हैं। हम उत्पत्ति एक छब्बीस में हम देखते हैं परमेश्वर ने पति और पत्नी को दोनों को समानता में बनाया है, दोनों को समान रूप में बनाया है। ऐसा नहीं है कि पत्नी एक स्तर नीचे है, पति एक स्तर ऊंचा है, नहीं, दोनों को परमेश्वर ने एक समान बनाया, एक स्तर पे बनाया, समानांतर बनाया है। अधीन होना, इस बात ये मत सोचिए कि आ, आप कमजोर हैं। अधीन होना कमजोरी को नहीं दिखाता। अधीन होना परमेश्वर के प्रति आज्ञाकारिता को दर्शा रहा है। हम परमेश्वर के बनाए हुए नियम को हम पालन करते हैं। पत्नियां, पत्नियां जो अधीन होती हैं, समानांतर हैं, समान हैं, ऊपर नीचे परमेश्वर ने नहीं बनाया है। लेकिन हमारा समाज जो है वो पुरुष प्रधान आ, आ, जो समाज है, यहाँ पर क्या होता है, महिलाओं की पूछताछ कम होती है, पुरुष ही सब कुछ करता है, जो कि एक सही स्ट्रक्चर नहीं है। परमेश्वर का बना हुआ ये ढांचा नहीं है कि पति ही सब कुछ करे, पत्नी से कुछ पूछा ना जाए, पत्नी को सिर्फ एक नीचा दर्जा दे दिया जाए। ठीक है, पुरुष है, पुरुष ही करेगा सब कुछ, उसको बोलने का हक भी नहीं है। आज भी ऐसे समाज के अंदर ये चीजें पाई जाती हैं और बहुत से मसीह परिवारों के अंदर भी ये चीजें आज भी पाई जाती हैं।
अगर इस प्रकार का पुरुष प्रधानता वाली सोच के साथ में अगर आज भी हम जीते हैं तो सच में हम गलत रास्ते पे जा रहे हैं। हम एक सही मसीही जीवन नहीं जी रहे हैं। परमेश्वर ने समान बनाया है। हे पतियों, अपनी अपनी पत्नी से प्रेम करो और उसके साथ कटु व्यवहार ना करो। अपनी अपनी पत्नी से क्या करो? प्रेम करो, उसके साथ कटु, उसके साथ कड़वा व्यवहार मत करो, उसके साथ बुरा व्यवहार, बुरा बर्ताव मत करो। पुरुष प्रधानता में ये चीजें अक्सर देखने को मिलती है, जैसे कि मैंने पहले बता दिया। उनके साथ कटु व्यवहार मत करो। परमेश्वर ने क्या बोला है? प्रभु का वचन क्या बोल रहा है पतियों के लिए? पत्नियों को अधीन रहना है, गुलामी नहीं करनी। प्रभु ने समानांतर बनाया है, प्रभु का बनाया हुआ नियम है, उसको हमें फॉलो करना है। पतियों को क्या बोलना है प्रभु का वचन? कि वो अपनी पत्नी से क्या करे? प्रेम करे। क्या करे? हाँ, प्रेम करे। अगर हम इसको देखें इफिसियों 5 में पौलुस ने पति पत्नी के विषय में और गहनता से और गहराई से वो यहां पर लिखते हैं। आइए हम पढ़ते हैं क्या लिखा है पांच के बाईस में, हे पत्नियों अपने अपने पति के ऐसे अधीन रहो जैसे कि प्रभु के अधीन हो। इसका मतलब ये नहीं कि पति को प्रभु मान लेना, नहीं। समर्पण की बात की, आपके समर्पण की गहराई क्या होनी चाहिए, यहां पर उस बारे में बात हो रही है। अपने अपने पति के अधीन रहो जैसे प्रभु के अधीन हो, क्योंकि पति तो पत्नी का सिर है, जिस प्रकार मसीह भी कलीसिया का सिर है और स्वयं देह का उद्धार करता है। पर जैसे कलीसिया मसीह के अधीन है, वैसे ही पत्नियां भी हर बात में अपने अपने पति के अधीन रहें। हे पतियों, अपनी अपनी पत्नी से प्रेम करो जैसा मसीह ने भी कलीसिया से प्रेम किया और अपने आप को उसके लिए दे दिया। प्रेम करना है, पतियों को प्रेम करना है अपनी पत्नियों से। किसके समान? मसीह के समान। मसीह ने कैसे प्रेम किया? उसने कलीसिया के लिए अपने आप को दे दिया। हालेलुया। पत्नियों के प्रति पति के प्रेम की गहराई ये होनी चाहिए। हालेलुया। एक नया जीवन पाए हुए परिवार के लोग इस प्रकार अपने जीवन को जीते हैं। पत्नी अपने पति के अधीन रहती है और पति अपनी पत्नी से प्रेम करता है, ठीक वैसे जैसे कलीसिया से प्रेम मसीह ने किया। अधीन रहने का मतलब, मैं दोबारा पत्नी वाले पॉइंट पे आ रहा हूं 18 पे। अधीन रहने का मतलब ये भी नहीं है कि आप शोषण को सहते रहें या आपके साथ में गलत व्यवहार होता है उसको सहें, नहीं। जो जायज बातें हैं उनमें आपको अधीन होना है, लेकिन गलत बातों को सहना भी एक गलत बात है। तो अधीन रहने का मतलब प्रभु की आज्ञा को पूरा करना है। अधीन रहना मतलब अत्याचार को सहना नहीं है।
हक की बात के लिए आवाज़ उठा सकते हैं। परमेश्वर ने समान बनाया है, ऊंचा नीचा नहीं बनाया है। इस बात को हमें याद रखना है। ठीक है, गलत बातों के लिए आवाज़ उठाना कोई गलत नहीं है। पतियों के लिए कि पत्नियों के लिए बोल रहा है वचन कि वो अपनी पत्नी से प्रेम करे, ठीक वैसे जैसे मसीह ने कलीसिया से प्रेम किया। एक बलिदानी प्रेम अपनी पत्नी से हमें प्रेम करना है। आपको अपनी पत्नी के प्रति प्रेम को देखना है। आपका प्रेम आपकी पत्नी के प्रति कैसा है? क्या हमारा प्रेम वैसा है जैसा वचन हमें बोल रहा है कि कलीसिया से जैसे मसीह ने प्रेम किया वैसे हमें अपनी पत्नी से प्रेम करना है। प्रेम, पत्नी से प्रेम करने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि उसकी ज़रूरतों को पूरा कर दिया, ज़रूरत की चीज़ों को लाके दे दिया। सिर्फ इतने, इतने तक सीमित नहीं होता है कि तुम्हें ज़रूरत की चीज़ें मिल रही है ना, बस तू खुश रहे। नहीं, सिर्फ चीज ज़रूरतों को पूरा करना प्रेम करने का एक चिन्ह नहीं, वो तो आपकी जिम्मेदारी है, वो तो आपको पूरी करनी ही है। प्रेम का प्रगटीकरण सिर्फ इतनी बातों में सीमित नहीं है कि उसको, आ, जो सामान चाहिए था वो उसको लाके दे दिया, बस। नहीं, प्रेम का गहराई जैसे वचन में हमें बता, जैसे मसीह ने कलीसिया से प्रेम किया, हालेलुया, बलिदानी प्रेम, वैसा प्रेम हमें अपनी पत्नियों से करना है। पत्नी के साथ बैठिए, बातचीत कीजिए, क्वालिटी टाइम स्पेंड कीजिए। एक अच्छा परिवार, अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में शांति हो, एक अच्छा परिवार, एक, एक उदाहरण बनने वाला परिवार अगर आपको बनना है, अगर सच में आपको ये गवाही देनी है कि आपका जीवन परिवर्तित हो चुका है, आप नए जीवन पाए हुए लोग हैं, तो आपके परिवार के अंदर ये चीजें होनी चाहिए। प्रेम, हालेलुया, आपसी समय, अ, बित-, बित-, बिताइए, क्वालिटी टाइम स्पेंड कीजिए अपनी पत्नियों के साथ। क्वालिटी टाइम स्पेंड करना चाहिए, बातचीत कीजिए। पास्टर लाजीपोल जब हमें शादी की काउंसलिंग दे रहे थे तो उन्होंने बोला कि आपसी बातचीत कभी बंद नहीं करनी है, बातचीत करते रहना है, बातचीत कीजिए। किसी भी, कोई भी मसला हो, कोई भी हलो, बैठो और बातचीत करो। क्रोध के साथ नहीं, शांति के साथ में बैठ के बातचीत कीजिए। बातचीत अगर आपसी बातचीत होगी रिश्ते में, पति पत्नी के रिश्ते में, तो रिश्ता बहुत अच्छा चलेगा, अच्छा बना रहेगा। अगर बातचीत नहीं होगी तो एक दिन ऐसी बातचीत होगी कि उस बातचीत की आवाज़ बाहर के समाज के लोग भी सुनेंगे। मतलब क्या है, लड़ाई होगी, झगड़े होंगे, बाहर के लोग भी सुनेंगे। तो इसलिए प्रेम को प्रकट करने के लिए ज़रूरतों को पूरा करना ही नहीं, बल्कि उसके साथ बैठिए, उसको महसूस कराइए अपनी पत्नी को कि मुझे तेरी ज़रूरत है, मैं तेरे बिना अधूरा हूं।
प्रभु ने वचन में कहा ना कि आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं है। उसको महसूस कराइए कि मैं आपके बिना कुछ नहीं, मैं अधूरा हूं आपके, मुझे तेरी जरूरत है। इस प्रकार बहुत सारे लोग हंस रहे हैं, अच्छी बात है, सुनिए, गंभीरता से भी लीजिएगा इन बातों को। टाइम बिताइए, बातचीत कीजिए, कोई भी मसला हो एकदम से मत फूटिए, एकदम से गुस्सा मत होइए। अगर आपको लगे कि कुछ समय रुक के बात करनी चाहिए, कुछ समय रुक के बात कीजिए, लेकिन गुस्से के साथ में कभी भी बातचीत नहीं करना। रिलेशनशिप को अगर मजबूत करना है उसके लिए और भी मैं आपको थोड़ी-थोड़ी दे सकता हूँ, अगर आप लोगों के पास भी बाद में कोई एडवाइस हो तो मुझे बता देना। <laughs> तो क्या करना चाहिए, टाइम बिताइए। टाइम बिताने के लिए सिर्फ घर में नहीं, घर की बात नहीं करना, घर पे भी टाइम बिताना ज़रूरी है, बिताइए आपस में। कभी-कभी पत्नियों को लेके डिनर करने भी चले जाया करो, अच्छा रहता है। प्रेम का प्रगटीकरण इस प्रकार होता है। उनके साथ टाइम बिताइए, बातचीत कीजिए, डिनर पे चले जाइए, कहीं घूमने चले जाइए। एक दो दिन छुट्टी जब आती बीच में प्लान की लीजिए कि हम थोड़ा सा बाहर जाएंगे, टाइम स्पेंड करेंगे, ज़रूरी है, है ना। हम इतने बिजी रहते हैं ना अपने काम में, अपनी जॉब में, इन सब बातों में कि परिवार को समय देना ही भूल जाते हैं, जिसकी वजह से परिवार में कड़वाहट आनी शुरू हो जाती है। लेकिन आप याद रखिए, नया जीवन पाए हुए लोगों की प्रायोरिटी सबसे पहले परमेश्वर है, उसके बाद उसकी पत्नी है, उसका परिवार है, उसके बाद बच्चे, उसके बाद उसकी, उसकी नौकरी, उसका जॉब, उसका काम है। ये ऑर्डर हमारी लाइफ में होना चाहिए। प्रेम करने वाले पति की ये पहचान होगी। आप सिर्फ बोलेंगे ही नहीं, सिर्फ उसकी सुनेंगे भी कि वो क्या कहना चाह रही है। कई पतियों की आदत होती है, भाई लोगों की आदत होती है, बोलते रहते बोलते, सामने से कोई बेचारी बोल नहीं चाह रही है, उसकी सुनते ही नहीं है। सुनना भी जरूरी है, सुनना जरूरी है, सिर्फ बोलना ही जरूरी नहीं है। बोलिए लेकिन सामने से सुने भी, जरूरी है सुनना। नहीं तो फिर क्या होता है ना कि आ, पत्नी भी अपने आप को डाउन फील करने लगती है। कुछ समय के बाद जीवन वैसा ही हो जाता है कि ठीक है, मेरे सुनने वाला तो कोई है नहीं, बस जिस जैसे चल रहा है ठीक है चलने दो। और ये चीज़ें परिवार को ख़राब करती हैं। ये ऐसी बातें जो है परिवार की बुनियाद को हिला देती हैं, ख़राब कर देती हैं, छोटी-छोटी बातें। हमें एक उदाहरण बनना है। मसीही परिवार कैसा होता है, मसीह, जब मसीह परिवार को लोग देखें तो मसीह उनके अंदर दिखाई दे, मसीह की शांति, मसीह के सिद्धांत, मसीह के वचन उनके अंदर दिखाई दे। हमें एक उदाहरण बनना है। हर कार्य करने से पहले अपनी पत्नी की सलाह भी ले सकते हैं। अपनी पत्नी की सलाह लीजिए। जब आप काम करते हैं, कोई भी काम करना है आपको, जो भी काम करना है पहले अपनी वाइफ के साथ में बैठ के डिस्कस करें, ये करना चाहिए या नहीं करना चाहिए।
ये करना है तो कैसे करना है, आपस में बातचीत करके अपने काम को करें। हालेलुया। इससे प्रेम बढ़ता है। अपनी मर्जी से आ, सब चीज़ें नहीं करनी चाहिए और इस, इस, इस इन चीज़ों के कारण कई बार हम नुकसान भी उठाते हैं। प्रभु ने एक उत्तम सहायक करके पत्नी को हमें दिया है। हालेलुया। जब प्रभु उत्तम सहायक शब्द इस्तेमाल करते ना पत्नी के लिए, वहाँ पर प्रभु ने जो ओरिजिनल जो शब्द आया, हिब्रू वर्ड जो आया है वो एजर शब्द आया है। परमेश्वर पत्नी के लिए जो शब्द इस्तेमाल करता है वो वो शब्द है जो वो खुद के लिए इस्तेमाल करता है, वो एबनेजर परमेश्वर है। हालेलुया। और पत्नी के लिए एक उत्तम सहायक शब्द जहाँ पर आया है वहाँ पर हिब्रू शब्द आया है एजर। तो पत्नी कोई हल्की चीज़ नहीं है, परमेश्वर ने समानता में बनाया है और एक उत्तम सहायक के रूप में हमें दिया है। इसलिए हमें उसकी सुननी भी ज़रूरी है, उसके साथ सलाह मशवरा भी करना ज़रूरी है हर काम को करने से पहले। दोनों आपस में माफ़ करना सीखें। एक परिवार जो होता है वो कोई भी परिवार याद रखिए, कोई भी परिवार जो होता है वो परफेक्ट नहीं होता है। उसको परफेक्ट हम दिन प्रतिदिन बनाते हैं और इसमें सिर्फ पति का ही योगदान नहीं होता, सिर्फ पत्नी का ही योगदान नहीं होता, दोनों का योगदान होता है। दोनों एक साथ मिलकर अपने इस रिश्ते को मजबूत करते हैं। हालेलुया। दोनों मिलकर रिश्ते की बुनियाद को मजबूत करते हैं। आपस में माफ करना सीखिए। गलतियां होती रहती, कोई परफेक्ट नहीं है। छोटी-छोटी गलतियां परिवार में कभी पत्नी से हो जाती, कभी पति से हो जाती है, उनकी वजह से उस बहुत बड़ा बवाल मत कीजिए। माफ करना सीखिए। सहनशीलता हमारे अंदर होनी चाहिए। माफ करना रिश्ते के अंदर जरूर होना चाहिए, क्योंकि हम परफेक्ट नहीं, हम परफेक्ट प्रतिदिन हम उत्तमता की ओर बढ़ते जाते हैं, दोनों एक दूसरे को योगदान देने के द्वारा। जो लास्ट बात है इस पॉइंट के अं-, अंदर, दोनों एक दूसरे के साथ वफादार बने रहें। ठीक है, वफादारी रिश्ते में होनी चाहिए, वफादारी पवित्रता रिश्ते के अंदर होनी चाहिए। हालेलुया। हम इसके अंदर ही हमने देखा व्यभिचार जैसे पाप से बचें। शादीशुदा लोग कई बार बाहर भी रिलेशनशिप में, आ, आ, पड़े रहते हैं। वो सोचते हैं कि बातें छिपी रहती हैं, और याद रखिए इस प्रकार की बातें कभी छिपती नहीं हैं। परमेश्वर की नज़र में ये पाप है और परमेश्वर इस पाप का ज़रूर, आ, रिवील करता है। और ये एक बहुत बड़ा गुनाह है जिसकी वजह से जिंदगियां, परिवार तबाह हो जाते हैं। व्यभिचार जैसे, आ, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर से, इन सब चीज़ों से बचें। वफादारी के साथ में अपने रिश्ते को निभाएं, दोनों पति पत्नी मिलकर। लिखा है, हे बालकों सब बातों में माता पिता की आज्ञा मानो क्योंकि इससे प्रभु बहुत प्रसन्न होता है। क्या होता है? प्रसन्न होता है। प्रभु का वचन हमें बता रहा है कि जो बच्चे हैं वो अपने माता पिता की आज्ञा को माने। ये परमेश्वर के लिए प्रसन्नता की बात है। जब हम अपने माता पिता की बातों को, आज्ञाओं को हम मानते हैं, उन्हें आदर सम्मान देते हैं, तो परमेश्वर को इससे खुशी मिलती है, परमेश्वर इससे प्रसन्न होते हैं। लेकिन इस प्रकार का माहौल क्रिएट करने के लिए कि बच्चे आज्ञाकारिता वाला जीवन जिए, बच्चे हमारी बातों को माने, इसमें भी दोनों माता-पिता दोनों का ही योगदान जरूरी है। उन दो माता-पिता दोनों को मिलकर अपने परिवार में उन मूल्यों को, उन सिद्धांतों को स्थापित करने की ज़रूरत है जिन्हें वो अपने बच्चे में देखना चाहते हैं। हालेलुया। बच्चे जो आ, हम हम अपने बच्चों को देखना चाहते हैं कि वो बच्चे अच्छे हों, बढ़िया हों और उनका व्यवहार अच्छा हो, वो बातों को मानने वाले हों। हम सब माँ-बाप ये चाहते हैं। उससे पहले माँ-बाप की जिम्मेदारी है कि वो इन सब बातों को, इन मूल्यों को अपने परिवार में स्थापित करें, क्योंकि बच्चे जो देखते हैं वो सीखते हैं। सहमत है इस बात से? बच्चे जो देखते हैं वो सीखते हैं, वो सुनने के द्वारा, देखने के द्वारा वो सीखते हैं, बढ़ते हैं। और वो जो अपने परिवार के अंदर देखते हैं वो उन्हीं बातों के अनुसार ढल जाते हैं, उसी अवस्था में वो आ जाते हैं। तो वैसा माहौल आ, दिखना चाहिए। माता-पिता उन मूल्यों को स्थापित करें अपने परिवार में, वो अपने जीवन से दिखाएं बच्चों को कि आज्ञाकारिता क्या होती है, आपसी प्रेम क्या होता है, क्षमा करना क्या होता है, परमेश्वर के वचन क्या कहते हैं इस विषय में। बाइबल पढ़ने की बात हो, उनके सब आप पढ़िए, बच्चे आपको देखेंगे, वो भी सीखेंगे, वो भी पढ़ेंगे। परमेश्वर के वचन के प्रति गंभीरता को खुद गंभीरता से जीवन जिए प्रभु के वचन के अनुसार, आपके बच्चे भी सीखेंगे, जिएंगे। अगर हम ही माता-पिता जो लोग होते हैं वही बाइबल नहीं पढ़ रहे हैं और एक गंभीर जीवन नहीं जी रहे, एक ढीला ढाला सा जीवन जी रहे हैं, समझौते वाली जिंदगी जीते हैं, पाप में जिंदगी जीते हैं, तो आपके बच्चों से क्या आप उम्मीद करते हैं? हम अप-, हम तो सही जिंदगी नहीं जी रहे, लेकिन बच्चों से हम पूरी पूरी उम्मीद करते हैं, बेटा ऐसा नहीं करना, बेटा ये मत करना। बेटा भी बोलता तूने भी तो किया है, तुम भी तो करते हो। बच्चे जो देखते हैं, सुनते हैं, वो सीखते हैं। हम खुद उन मूल्यों को अपने परिवार में स्थापित करें जो अपने बच्चों में हम देखना चाहते हैं। माता-पिता के लिए ये आज्ञा प्रभु के वचन में लिखी हुई है। और बच्चे, बच्चों के लिए जो है वो ये है कि वो अपने माता-पिता की आज्ञा को माने, जो वो बोलते हैं उनकी बातों को सुने।
आज्ञाकारिता का जीवन, आज्ञाकारिता परमेश्वर की ओर से दिए हुई आज्ञा है कि हम माता-पिता की बातों को माने, सुने उनकी बातों को। बहुत से बच्चे सिर्फ सुनते हैं, लेकिन आज्ञाकारिता में सिर्फ सुनने का, सुनना नहीं, नहीं होता, आज्ञाकारिता में करना भी होता है। जब दस आज्ञाएं परमेश्वर ने जो दी है, पर माता-पिता की आज्ञा मानना के विषय में वहाँ पर लिखा है, और पांचवें नंबर पर माता-पिता की आज्ञा मानने के विषय में दस आज्ञाओं के अंदर भी हम पाते हैं। तो जितने भी बच्चे टीन्स हैं, याद रखिए परमेश्वर को खुशी होती है जब आप अपने माता-पिता की बातों को मानते हैं। बहुत से माता-पिताओं की ये, ये शिकायत रहती है कि ये चर्च में तो आता रहता है, टीन्स मीटिंग में आता है, कुछ भी प्रोग्राम होता है, सब कुछ करते हैं, डांस भी करते हैं, सारी बातें, लेकिन घर पे तो ये ना तो हमारी बात मानता ना हमारी सुनता है। ये फेक जीवन है, ये झूठी जिंदगी है। आपका डांस, आपके जो सेवा के काम हैं वो व्यर्थ हो गए, कुछ मायने नहीं रखते अगर आप आज्ञाकारिता का जीवन नहीं जीते। परमेश्वर की आज्ञा है कि माता-पिता की बातों को माने जो बच्चे हैं वो। और जो, आ, टीन से कई बारी माता-पिता ऐसे बोलते, मैं पूछता हूँ कि आप चर्च नहीं आए, क्या हो गया था? बोलते भैया इतना सारा काम होता है, काम ड्यूटी से आके काम भी करना पड़ता है। लेकिन वहीं पर देखने को मिलता है कि दो-दो बच्चे, जवान बच्चे घर में होते, वो काम नहीं करते। तो बच्चों को काम कर, जो वो कर सकते हैं, करना चाहिए। जब वो घर में, अ, बिल्कुल फ़ोन चलाना है, टीवी देखना है, ये बिल्कुल गलत बात है। ये एक गंभीर ज़िंदगी नहीं, एक नए जीवन पाए हुए लोगों का जीवन ऐसा नहीं होता। तो जब आपको पता चलता है कि मेरे मम्मी पापा आएंगे और शाम को चर्च जाना है, तो उनको काम ना करना पड़े, इससे पहले ही मैं अपना काम, जो काम है मैं ख़त्म कर दूंगा या ख़त्म कर दूंगी। काम ख़त्म कर देना चाहिए ताकि एक साथ मिलके फिर आप चर्च में आ सकें। इक्कीस में लिखा है, हे पिताओं अपने बच्चों को क्रोध न दिलाओ, ऐसा ना हो कि वे निरुत्साहित हो जाएं। माता पिता के लिए क्या लिखा है? हे बालकों प्रभु में अपने माता पिता की आज्ञा मानो क्योंकि ये उचित है। अपने माता पिता का आदर कर, यह पहली आज्ञा है जिसके साथ प्रतिज्ञा भी है, जिससे कि तेरा भला हो और तू पृथ्वी पर बहुत दिन जीवित रहे। आगे चार में पिता माता पिता के लिए लिखा, क्या लिखा है? पिताओं अपने बच्चों को क्रोध न दिलाओ, वरन प्रभु की शिक्षा और अनुशासन में उनका पालन पोषण करो। परमेश्वर के वचन में, किसमें? प्रभु की शिक्षा और अनुशासन में उनका पालन पोषण करो। पालन पोषण करना बच्चों का सिर्फ उनको खिलाना नहीं है, उनकी ज़रूरतें पूरा करना नहीं है। माता पिता का, हम सब का ये फर्ज है कि हम अपने बच्चों को प्रभु के वचन में, प्रभु की शिक्षा में और अनुशासन में हम उनका पालन पोषण करें। प्रभु की गहरी बातों को, प्रभु के वचन के मूल्यों को हम उन्हें सिखाएं, ताकि उनका जीवन जब वो बड़े होते हैं वो उनके दिलो दिमाग में वो वचन रहे और अपने जीवन को वो प्रभु के वचन के अनुसार जी सके। यहूदी समाज में जब छोटा बच्चा जब पाँच साल का ही होता था, उस बच्चे को इस कदर प्रभु का वचन सिखाया जाता था कि उनको मुजबानी पुराना नियम पूरा याद होता था।
बिना, क्योंकि उस टाइम पे आ, लिखित रूप में नहीं होते थे सबके पास वचन, लेकिन उनको पाँच साल की उम्र से प्रभु का वचन इस कदर सिखाया जाता था कि उनको याद रहता था, मुजबानी उनको याद रहता था। बरतिमाई ने जब यीशु मसीह को देखा क्या कहा था? हे दाऊद की संतान मुझ पर दया कर। वो तो देख नहीं सकता, और लिखा है वो पैदाइशी अंधा था, देख नहीं सकता था, लेकिन उसने प्रभु के वचन को सुना था। हालेलुया, कि यीशु मसीह दाऊद के वंश से आएगा। उसने बचपन में उस वचन को सीखा था, उन बातों को सीखा था, और यीशु मसीह जब आए उसने उसको पहचान लिया, क्योंकि वो वचन जो उसे सिखाए गए थे उसकी ज़िंदगी के अंदर, उसके दिला, दिलो दिमाग में, उसके हृदय में बसे हुए थे। बच्चों को पालन पोषण करने में सिर्फ उनकी ज़रूरतों को पूरा करना ही नहीं, प्रभु के शिक्षा में और अनुशासन में उसको, उनको बढ़ाना है। उनको क्रोधित मत करो, ऐसा लिखा हुआ है, कहीं वो ऐसा ना हो कि वो निरुत्साहित हो जाएं। बच्चों को सिखाने के लिए बच्चों को एक हम, हम खुद उनका भविष्य निर्धारित कर देते हैं कि तुझे यही बनना है, तुझे यही करना है। जो परिवर्तन उसके अंदर हम देखना चाहते हैं हम उसके ऊपर थोपते हैं, बजाय इसके कि हम उनको सिखाएं। सिखाने में जैसे मैंने पहले बोला कि हमें जी के सिखाना है ताकि वो देखे, थोपने से वो लोग नहीं सीखेंगे। थोपने से क्या वो निरुत्साहित हो जाते हैं, वो गुस्सा हो जाते हैं। क्यों हमेशा ऐसे बोलते रहते हैं मम्मी, क्यों ऐसे बोलते रहते हैं हमेशा पापा। अत्यधिक दबाव डालना अनुशासित करने का सही तरीका नहीं है। अपने जीवन से हमें दिखाना है। प्रतिदिन हमें प्रभु के वचन के अनुसार अपने जीवन को जीना ताकि वो देखे और वो सीखे, तब उनका व्यवहार परिवर्तित होगा, तब वो आपकी आज्ञाओं को भी मानेंगे और प्रभु की आज्ञाओं को भी मानेंगे। हालेलुया। और आपका परिवार नया जीवन प्राप्त किए हुए लोगों का जो परिवार होता है वो परिवार बन जाएगा। मार पिटाई ना करे बच्चों के साथ में। मार पिटाई मतलब वचन में लिखा है कि अपने बच्चों के लिए तुम छड़ी उठाना मत छोड़ना। छड़ी उठाने का मतलब ये नहीं कि डंडा उठाया और मारा उसको अच्छे से, उसको अनुशासित करने के विषय में लिखा है। छड़ी उठाना मत छोड़ना, यानी कि उसको अनुशासित करना मत छोड़ना। उसको जहां पर डांटने की जरूरत है डांटिए। मार पिटाई हर बात का सॉल्यूशन नहीं है, उसको सिखाना है। और मैंने जैसे बताया जीने के द्वारा भी और प्रेम के साथ में। अब दास और स्वामी के विषय में भी पौलुस यहाँ पर सिखाता है। जो उस समय पर दास प्रथा होती थी और बहुत सारे यहूदी लोग थे कुलुस्सियों के अंदर जिनके पास बहुत सारे दास भी थे। बहुत जो अमीर यहूदी थे, अमीर रोमी लोग जो थे, जो विश्वास में आए थे, उनके पास दास होते थे। ठीक है, तो जो रोमी घराने की जो पद्धति होती थी उसमें क्या नियम होते थे, उनके पास जो गुलाम हैं वो उनके साथ कैसा भी व्यवहार कर सकते हैं। उनको चाहे वो मारे, चाहे वो पीटे, चाहे वो उनको जान से मार दे, कोई दूसरा उनको कुछ नहीं बोलेगा।
क्योंकि वो गुलाम हैं उनके, वो उनके घर में ही पैदा होते थे, उनके घर में ही वो पीढ़ी दर पीढ़ी चलते रहते थे। उस समय पर दास, अ, अ, गुलाम जो प्रथा हुआ करती थी। लेकिन ये लोग विश्वास में आए हैं, प्रभु को इन्होंने जाना है। पौलुस बताता है कि जो अधिकारी हैं, जो मालिक हैं और जो दास हैं, मसीह में नया जीवन प्राप्त करने के बाद आपका दास का अपने मालिक के प्रति और मालिक का अपने दास के प्रति व्यवहार कैसा होना चाहिए, वो यहाँ पर हमें सिखाते हैं। आइए पढ़ते हैं। 22 में लिखा है, हे दासों, मनुष्य को प्रसन्न करने वालों के सदृश केवल दिखावटी रूप से नहीं, वरन प्रभु का भय मानते हुए हृदय की सच्चाई से उनकी सब बातों में आज्ञा मानो जो पृथ्वी पर तुम्हारे स्वामी हैं। आज तो दास प्रथा नहीं है, लेकिन आज हम इस वचन को किस प्रकार अपने जीवन में हम लागू कर सकते हैं। आज हम काम करने जाते हैं, जब हम काम करने जाते हैं हमारे ऊपर लीडर्स हैं, अधिकारी हैं, हमसे हमारे सीनियर्स हैं, है कि नहीं? हम जब उधर जाते हैं तो हमें वचन हमें सिखाता है कि हम उनका आदर करें, ठीक है। और जो काम हमें दिया गया उनके अधीन रहकर जो हम काम करते हैं उस काम में सच्चाई होनी चाहिए, दिखावटी रूप से नहीं। जब आपका मालिक आपको देख रहा है उस वक्त बहुत अच्छे से काम करते हैं ना, जब देख रहा है वो बॉस आ गए, अच्छे से काम करेंगे, बिल्कुल बढ़िया से काम करेंगे, लेकिन जब वो चले जाएंगे तब काम चोरी करते हैं। अब पता है कि इतने हाँ बॉस चला गया, आप अब तो ठीक है, आराम से वो करेंगे, काम चोरी करते हैं। दिखावटी रूप से नहीं, सच्चाई से काम कीजिए। जो काम प्रभु ने आपने आपको दिया है, वचन में लिखा उसको ऐसे करो जैसे वो परमेश्वर का काम है। हालेलुया। और सच में हमें जो काम जो हमें मिला है वो परमेश्वर की ओर से दिया हुआ एक तोहफा है। परमेश्वर ने वो हमें वो काम दिया है कि हम कमाएं, काम करें और अपने घर परिवार को चलाएं, प्रभु के लिए हम दें। प्रभु की ओर से वो काम हमें दिया गया है। क्या हमारे काम करने में सच्चाई है? क्या हम अपने अधिकारियों के प्रति वफादारी के साथ काम करते हैं? एक नया जीवन पाया हुआ व्यक्ति, एक प्रभु के अनुसार चलने वाला व्यक्ति का जीवन ये होता है कि वो अपने काम के अंदर वफादार होता है। अपने काम को अच्छे से करने के द्वारा वो गवाही भी बनता है। अपने अच्छ-, काम को अच्छे से करने के द्वारा वो परमेश्वर की आराधना करता है। हालेलुया। सच में जब हम अपने काम को पूरी निष्ठा के साथ, सच्चाई के साथ करते हैं तो हम प्रभु की आराधना करते हैं। क्या हमारे अंदर आज्ञाकारिता है हमारे, अ, जो हमारे ऊपर जो अधिकारी है उनके प्रति? तो जहाँ पर हम काम करते हैं वहाँ पर हमारे काम में सच्चाई है या नहीं, हम किस प्रकार काम करते हैं। काम चोरी परमेश्वर की नज़र में पाप है।
परमेश्वर के लोग अपना काम सच्चाई से, निष्ठा से, ईमानदारी के साथ में करते हैं। फोर्थ ये पॉइंट था कि हर व्यक्ति अपने अधिकारियों के अधीन रहे, और पांचवा पॉइंट था अधिकारी अपने कर्मचारियों के साथ अच्छा व्यवहार करे। आगे बढ़ते हैं। जो कुछ तुम करते हो उस कार्य को मनुष्य का नहीं वरन प्रभु का समझकर तन मन से करो। हालेलुया। जो काम क-, तुम करते हो कैसे, किसका समझ के करना है? प्रभु का समझकर तन मन से करना है, ये जानते हुए कि तुम प्रभु से प्रतिफल अर्थात मिरास पाओगे। जो हम काम करते हैं अगर उसमें सच्चाई नहीं है, हम आदर के साथ में और तन मन लगाकर अगर वो काम नहीं करते हैं तो सच में एक बहुत ही पाखंड वाली बात है। एक परिवर्तित जीवन की आ, इस प्रकार का रवैया नहीं होता है। और ये लिखा है तुम प्रतिफल पाओगे, याद रखना, जब जैसा काम तुम करते वैसा तुम क्या पाओगे? प्रतिफल पाओगे। हम अपने कामों में हम दिन रात मेहनत करते हैं। आपको पता है कई बार हम सोचते हैं कि हमारे काम में बरकत क्यों नहीं है, हम इतना कमाते हैं, कैसे, क्यों मुझे, मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ, क्यों मैं एक ही जगह पे रुका हुआ हूँ, क्यों मेरे काम में बरकत नहीं। पता है ये बात सच है कि हम अपने काम को जब ईमानदारी से नहीं करते हैं ना, परमेश्वर की बरकत भी नहीं होती उसमें, परमेश्वर की आशीषें भी उसमें नहीं होती है। अगर हमें प्रभु की बरकतें अपने काम में चाहिए तो हम प्रभु जो भी काम हम करते हैं इस रीति से कीजिए जैसी परमेश्वर ने आपको वो काम ठहराया है, उस काम पर लगाया है। प्रभु का समझकर उस काम को तन मन से कीजिए, मन की स्वेच्छा से कीजिए। हालेलुया। लिखा है वो, तब तुम प्रभु से प्रतिफल अर्थात मिरास पाओगे। तुम प्रभु मसीह की ही सेवा करते हो। जब अपने काम को सच्चाई से, निष्ठा से करते हो, तुम प्रभु की ही तुम सेवा करते हो, मसीह की तुम सेवा करते हो। हम अपने आप से पूछे, क्या हम अपने काम में कितने ईमानदार हैं। ये तो दास के लिए था, जो आज के संदर्भ में हम समझ सकते हैं, आज जब जहाँ पर हम काम करते हैं उसको लेकर। और अधिकारी अपने कर्मचारी के साथ अच्छा व्यवहार करें। जो हम हमारे बीच में ऐसे भी लोग होंगे जिनके अधीन लोग काम करते हैं, तो हमारा उनके प्रति जो हमारे अधीन काम करते हैं, जो हमारे नीचे काम करते हैं, उनके साथ व्यवहार कैसा होना चाहिए, ये भी वहाँ पर लिखा हुआ है। पच्चीस पढ़ लेते हैं एक बारी। क्योंकि जो बुरा करता है वो अपनी बुराई का प्रतिफल पाएगा और यह पक्षपात रहित होगा। चार के एक में, हे स्वामियों अपने दासों के साथ न्यायपूर्ण और निष्पक्ष व्यवहार करो, यह जानते हुए कि स्वर्ग में तुम्हारा भी एक स्वामी है। हालेलुया। जो अधिकारी हैं उनको यह आदेश दिया जा रहा है वचन के अनुसार कि दासों के साथ न्यायपूर्ण और निष्पक्ष निष्पक्ष व्यवहार करो, उनके साथ अत्याचार मत करो, उनका नाजायज फायदा मत उठाओ, उनको दुख मत दो, उनको पीड़ा मत दो जानबूझ के।
याद रखो कि तुम्हारा भी स्वर्ग में एक स्वामी है। प्रभु का वचन सिखाता है कि जो अधिकारी हैं वो अपने कर्मचारियों के साथ अच्छा व्यवहार करें। एक गुलाम की दृष्टि से उसे मत देखिए। प्रभु का वचन हमें सिखाता है, जैसे कि लिखा है ना कि हम सब मसीह में भाई बहन, हम मसीह में एक हैं। तो वो दास अब तुम्हारे, उसको तुम दास की दृष्टि से मत देखो, वो प्रभु में तुम्हारा एक परिवार का जन, एक भाई के जैसा है, तो उसके साथ उचित व्यवहार तुम्हें करना है। हालेलुया। एक नया जीवन पाए हुए लोगों का परिवार और अधिकारियों का जीवन इस प्रकार होता है।